इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी अकीराब DSR capsule is a combination medicine used to treat gastroesophageal reflux disease यानी की acid reflux and peptic ulcer disease by relieving the symptoms of acidity such as heartburn, stomach pain और irritation ये acid को भी बैसर करता है और पेट की परेशानी को कम करने के लिए gas को आसानी पास होने में मदद करता है अकीराब DSR capsule is taken without food in a dose and duration is advised by the doctor dose आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है अपनी healthcare team को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती है सबसे सामाने side effect diarrhea यानि की dust, पेट में दर्ध, मूह में सूखापन, सिर दर्ध, पेट फूलना, यानि की gas बनना और कमजोरी है इन में से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं अगर आप इन में से किसी भी side effect को लेकर चिंतित हैं तो अपने doctor से बात करें इस दवा से आपको चक्कर या नींद आ सकती है इसलिए जब तक आप यह न जान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक drive या ऐसा कोई काम न करें जिसमें मानसिक focus की आवशक्ता होती है यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपको अधिक नींद आ सकती है लाइफ स्टाइल में परिवर्तन जैसे ठंडा दूद लेना और गरम चाय, कॉफी, मसालेदार भोजन या चॉकलिट से बहतर परिणाम पाने में मदद मिल सकती है अगर आप किडनी या लिवर की बीमारी से पीडित हैं, तो इस दवा का सेवन शुरू करने से पहले डौक्टर को सूचित करना महत्व पूर्ण है अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारन की योजना बना रही हैं या स्तनपान करवा रही हैं, तो भी आपको अपने डौक्टर को बताना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद